नमस्कार दोस्तों, बच्चों मैं रोहित गुप्ता आप लोगों के सामने एक बार फिर से हाजिर हूं एक और शानदार चैप्टर लेके, जिसका नाम है Electromagnetic Induction. और इसके अंदर आज हम ढेर सारे Vardaan लेकर आपके सामने आए हैं। बेहतरीन चैप्टर है, बढ़िया चैप्टर है, चार से पांच बढ़िया टॉपिक इसके अंदर बनते हैं, आज उन सब की हम चर्चा करने वाले हैं। ठीक है, तो ये जो चैप्टर है, बच्चा ट्वेल्थ में जब पढ़ रहा होता है तो इस चैप्टर तक आते आते उसकी सांसें फूल चुकी होती हैं और अक्सर इस चैप्टर को वो इग्नोर करके जाता है, निग्लेक्ट करके जाता है, क्योंकि यहां तक आते आते उसकी सांसें फूल चुकी होती हैं। ठीक है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स बढ़िया से करता है, करंट इलेक्ट्रिसिटी बढ़िया से करता है, मैग्नेटिज्म आते आते थोड़ा सा बोर हो जाता है और यहां तक आते आते तो सांस फूल चुकी होती है, फ्लैट हो चुका होता है। रे ऑप्टिक्स में जाके बच्चा फिर से एनर्जी पकड़ता है, ठीक है ना, फिर से एक नई एनर्जी के साथ जुड़ जाता है, लेकिन यह चैप्टर कहीं ना कहीं इग्नोर हो जाता है। तो आज इसी चैप्टर को लेकर आया हूं मैं आप लोगों के सामने। तो स्टार्ट करते हैं हमारे सबसे पहले टेन ईयर एनालिसिस के साथ। ठीक है, तो टेन ईयर एनालिसिस हमें दिखाता है डिफरेंट चैप्टर्स, डिफरेंट टॉपिक्स जो आए हैं इस चैप्टर के अंदर। LC circuit and LC oscillations, LR circuits and LC oscillation, सबसे ज्यादा क्वेश्चन 31% क्वेश्चन इस सर्किट के ऊपर क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। अगर इस चैप्टर से क्वेश्चन आएगा तो 30% चांस है कि भैया वो किससे आ जाएगा, वो आ जाएगा एलआर सर्किट या एलसी ऑसिलेशन से आ जाएगा, ये समझ सकते हो आप। फिर 25% क्वेश्चन आते हैं magnetic flux, induced EMF, Faraday law, Lenz law, इन चीजों के ऊपर। 22% क्वेश्चन आते हैं self inductance and mutual inductance. जी हाँ, self inductance and mutual inductance बहुत छोटा टॉपिक है, बहुत छोटा टॉपिक है और बहुत आसान है, पर उसके ऊपर भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछ लिए जाते हैं। फिर है मोशनल एंड रोटेशनल ईएमएफ, ज्यादा दूर नहीं है, 22-19%। तो सिमिलर सिमिलर से ही टॉपिक है, मतलब लगभग सबकी इक्वल वेटेज है। ज्यादा वेटेज किसकी है, LR circuit and LC oscillation. फिर आपके पास इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड, जिससे मात्र तीन परसेंट का क्वेश्चन आता है। तो अगर इस चैप्टर से कोई टॉपिक आप छोड़ना चाहते हो तो वो कौन सा हो सकता है, इंड्यूस इलेक्ट्रिक फील्ड हो सकता है। इस टॉपिक से क्वेश्चंस बहुत कम बनते हैं, ठीक है, कभी कभी आते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आ नहीं सकते, आने को तो आ सकते हैं भाई, तीन भी आए हैं कभी ना कभी, कोर्स में है, सिलेबस में है, लेकिन चांसेस कम है। तो आइए स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले एलआर सर्किट्स के साथ। एलआर सर्किट से हम लोग करेंगे शुरुआत। अब यहां पर दो कंडीशंस होती हैं, एक है ग्रोथ और एक है डिके। किसका? करंट का। किसका? करंट का। करंट का ग्रोथ, करंट का डिके। कैसे होता है समझने की हम करते हैं कोशिश। ठीक है भाई, तो हमने कहा कि देखो हमारे पास एक इंडक्टर होगा, हमारे पास एक रेजिस्टर होगा और हमारे पास एक बैटरी होगी।
कौन सी बैटरी की बात कर रहे हैं हम? एक डीसी बैटरी की बात कर रहे हैं। और यहां पर हम स्विच को करेंगे क्लोज। टी बराबर जीरो पर हम स्विच को क्लोज करने वाले हैं। अब इंडक्टर क्या करता है? इंडक्टर करंट को सडनली चेंज करने से रोकता है। इंडक्टर ये नहीं चाहता कि जल्दी से उसमें से करंट चेंज हो जाए। इंडक्टर करंट के चेंज को पसंद नहीं करता। दुनिया का कोई इंडक्टर नहीं चाहता, दुनिया का कोई लूप नहीं चाहता, हर एक लूप अपने आप में एक इंडक्टर है। दुनिया का कोई ये लूप नहीं चाहता कि भैया उसके थ्रू करंट चेंज हो। उसमें जो करंट बह रहा है वो चाहेगा ये करंट ही बहता रहे, ना करंट घटे ना करंट बढ़े, ना करंट घटे ना करंट बढ़े। दुनिया का हर एक लूप बस यही चाहता है कि करंट क्या हो, कांस्टेंट बना रहे। करंट से प्रॉब्लम नहीं है, उसके चेंज से प्रॉब्लम। इंडक्टर उसी को कहते हैं, इंडक्टेंस उसी को कहते हैं। तो ये एकदम से करंट चेंज नहीं होने देगा, धीरे धीरे इसमें करंट राइज करेगा। करंट की जो वैल्यू है वो लिखी जाएगी I is equals to I, I is equals to I S S, steady state. Ultimately जो उसमें करंट आने वाला है, स्टेडी स्टेट में जो करंट आने वाला है, one minus e to the power minus t by tau, ये लिखा जाता है। अब I S S निकालने के लिए आप इंडक्टर को एक तार मान लेंगे, आप इंडक्टर को एक तार मान लेंगे, ठीक है ना। इंडक्टर को तार माना, करंट आया वी बाय आर, करंट आया वी बाय आर, ये करना है आपको, करंट आया वी बाय आर. आई बात समझ में? टाउ, टाउ कहलाता है टाइम कांस्टेंट, टाउ कहलाता है टाइम कांस्टेंट, और जिसकी वैल्यू होती है बेटा <clears throat> L by R, L by R. इसको आप आर इक्विवेलेंट भी कह सकते हैं। और ये आर इक्विवेलेंट निकाला जाता है, ये आर इक्विवेलेंट निकाला जाता है किसके अक्रॉस? इंडक्टर के अक्रॉस, ठीक है, across inductor, across inductor, inductor के अक्रॉस ये निकाला जाता है। तो बेटा ये इक्वेशन है जिसके ऊपर क्वेश्चन आप लोगों को प्रीवियस ईयर में मिल सकते हैं <clears throat> और आने वाले समय भी मिल सकते हैं। ऑब्वियसली बात है, हमें पास्ट से क्या लेना देना, हमें तो भविष्य से लेना देना है, लेकिन पास्ट को स्टडी करके हम भविष्य प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं। पास्ट को स्टडी करके हम भविष्य प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं कि पास्ट में ये हो रहा, चांसेस हैं फ्यूचर में भी ऐसा होगा। तो देखते हैं पास्ट में क्या हुआ था। आइए, क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन है बेटा, पॉज करके आपको करना है सॉल्व। एक बारी आपको भी बेटा पॉज करके सॉल्व करना है इसको। क्वेश्चन क्या कह रहा? क्वेश्चन कह रहा है consider the L R circuit shown in the figure. L R circuit है आपके सामने, ठीक है ना। If the switch S is close at t equal to zero, t बराबर जीरो पर पहली बार इस स्विच को क्लोज किया गया है, then the amount of charge, amount of charge पूछा जा रहा है that passes through the battery between t equal to zero to t equals to L by R.
इस समय के बीच में कितना चार्ज फ्लो करेगा स्विच से, इस समय के बीच में कितना चार्ज फ्लो करेगा स्विच से, ठीक है ना। अब चार्ज क्या होता है, देखो बात समझो, करंट होता है dq by dt, current होता है dq by dt। आई बात समझ में? करंट क्या है? dq by dt। तो dq क्या हो गया भैया? dq हो गया I dt, dt को मैं यहां ले गया, dq हो गया I dt। अब अगर मुझे चार्ज निकालना है तो मुझे करना पड़ेगा इंटीग्रेशन। तो मैं कह सकता हूं जो चार्ज आएगा वो आएगा इंटीग्रेशन ऑफ I dt। तो मुझे आई चाहिए अब। अब आई का फॉर्मूला मैंने आप लोगों को ऑलरेडी दे रखा है। आई का फॉर्मूला है I is equals to I S S one minus e to the power minus t by tau. तो यहां पर अगर इंडक्टर को मैं एक तार मान लूं तो आई की वैल्यू हो जाएगी E by R. It is E by R one minus e to the power minus, अब इंडक्टर के अक्रॉस आर इक्विवेलेंट आर ही, एक ही आर, कोई और आर ही नहीं है, ठीक है ना, तो बनेगा आर टी बाय एल। तो इक्वेशन तो मेरी करंट की ये है, पर मुझे खाली करंट नहीं चाहिए, मुझे करंट को करना पड़ेगा इंटीग्रेट। कहां से कहां तक? जीरो से लेकर एल बाय आर तक इंटीग्रेट करना पड़ेगा, जीरो से लेकर एल बाय आर तक इंटीग्रेट करना पड़ेगा। आई बात समझ में? बस करते हैं इसको इंटीग्रेट, देखते हैं क्या आंसर आएगा। तो हम कह रहे हैं कि जो चार्ज होगा वो होगा इंटीग्रेशन जीरो से लेकर एल बाय आर तक, और ये है E by R one minus e to the power minus R T by L D T. इसका करना है हमको इंटीग्रेशन। ई बाय आर हम बाहर निकाल लेते हैं, dt का इंटीग्रेशन टी बनेगा, इसको इंटीग्रेट करेंगे कितना आएगा e to the power minus R T by L divide by divide by minus R by L. बहुत गजब, जीरो से लेकर एल बाय आर तक हमें इसको इंटीग्रेट कर देना है, ठीक है। तो ये ई बाय आर आया। अब एक बार लिमिट डालेंगे एल बाय आर, बहुत बढ़िया, माइनस इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये एल बाय आर ये प्लस हो जाएगा यहाँ पर, e to the power minus R by L into L by R, ये आ गया, ठीक है। माइनस करेंगे अब, और अब डालेंगे लोअर लिमिट जीरो, अब डालेंगे लोअर लिमिट जीरो डालेंगे, तो जब टी में जीरो डालेंगे तो जीरो आएगा, ठीक है, माइनस प्लस हो गया L by R e to the power zero हो गया क्योंकि टी में जीरो डाला हमने। तो एक बारी मैंने लिमिट में एल बाय आर डाला, यहां पर एल बाय आर डाला, यहां पर एल बाय आर डाला, फिर माइनस किया लोअर लिमिट, लोअर लिमिट में मैंने जीरो डाला, यहां भी जीरो डाला, यहां भी जीरो, जीरो और जीरो डाल दिया, ठीक है। और अब देखते हैं क्या आंसर बचता है हमारे पास। चलो भैया देखते हैं, आइए। तो ये है E by R into L by R plus L by R, ये कटा ये कटा ये कटा ये कटा, e to the power minus one, e to the power minus one.
minus L by R, ये तो हट ही गया। अच्छा जी, अब देखो ये एल बाय are और ये एल बाय are भी कटता हुआ दिख रहा है मुझको, ये भी निकल गया यहां से। तो क्या बचा मेरे पास भैया, मेरे पास बच रहा है अब E L by R square e to the power minus E L by R square e to the power minus one. अब देखो भैया, तो अब यहां पर यहां पर ई की टर्म में तो हमें कोई आंसर दे नहीं रखा, ई की टर्म में हमारे पास कोई भी आंसर यहां पर है नहीं, ठीक है। अब देखो ई की वैल्यू होती है 2.72 2.73 ऐसे रहती है, तो 2.7 मान लेते हैं इसको, 2.7 मान लेते हैं इसको। तो क्योंकि 2.7 का फैक्टर मुझे यहां पर दिख रहा, तो ये हो गया E L divide by 2.7 into R square, E L divide by 2.7, E L divide by 2.7 into R square. तो मुझे ये आंसर आता हुआ दिख रहा है E L by 2.7 into R square. तो यहां पर चला के इसने ये करे कि ई हटा के 2.7 लिख दिया है, ठीक है। क्वेश्चन में इसने मेंशन नहीं करा, ठीक है, तो पता होना चाहिए ई की वैल्यू कितनी होती है हम लोगों को। तो बेटा ये क्वेश्चन इस इक्वेशन के ऊपर बेस सिंपल सादा क्वेश्चन आप लोगों के सामने ये रहा। चार नंबर आपके जेब में आ गए हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत डिफिकल्ट भी नहीं है, मीडियम लेवल का क्वेश्चन, मीडियम लेवल का क्वेश्चन, बट चार नंबर आपकी जेब में आ चुके हैं। अगर आप देखेंगे 2019 में आने वाला क्वेश्चन था, रिसेंट ईयर का ही क्वेश्चन है बेटा। अगला क्वेश्चन बेटा ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, घर से आपको करके लेकर आना है, इक्वेशन वही लगेगी, ठीक है। घर में करो आराम से बैठकर, इसको पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो, और सॉल्व करने के बाद क्या करना है आपको पता ही है, कमेंट में अपने आंसर बताना, मेरा आंसर ये आया, मेरा आंसर ये आया, ठीक है ना। आपस में डिस्कस करो कैसे हुआ, अपना सोल्यूशन यहाँ पे प्रोवाइड करने की कोशिश करो, सर मेरा सोल्यूशन ये आ रहा है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपके सामने एक क्वेश्चन है बेटा, इसको आप सॉल्व कर सकते हो। 2019 का क्वेश्चन है, होमवर्क है, कमेंट में आपको अपना आंसर लिख देना है। चलो भैया चलते हैं अगले Vardaan की तरफ, अगले Vardaan की तरफ। अगला Vardaan है मोशनल ईएमएफ। सही सुना आपने, मोशनल ईएमएफ है, इमोशनल नहीं है ये। तो इमोशनल नहीं हो जाना कि बता रहा कि इमोशनल होकर रोना शुरू कर दिया यहाँ पर, सर ये क्या हो रहा है हमारे साथ है। <laughs> तो भैया ये है मोशनल ईएमएफ। मोशनल ईएमएफ का मतलब है कि जब कोई कंडक्टर चलना शुरू कर दे एक ऐसे रीजन के अंदर जहां पर मैग्नेटिक फील्ड मौजूद है, तो वहां आता है मोशनल ईएमएफ, वहां आता है मोशनल ईएमएफ, ठीक है बच्चों, वहां आता है मोशनल ईएमएफ। अगर एक सीधी रॉड आपके पास है और मैग्नेटिक फील्ड में वो जा रही है, उसकी रफ्तार भी है, लेंथ उसका एल, तो इसमें एक ईएमएफ पैदा हो जाता है। और उस ईएमएफ का मतलब ये है कि हम इस रॉड को, इस रॉड को एक बैटरी, एक बैटरी मान सकते हैं, इस रॉड को एक बैटरी मान सकते हैं, ठीक है ना, जिसका ईएमएफ होगा ई और जिसकी वैल्यू हो जाएगी क्या, बी वी एल।
क्या वैल्यू हो जाएगी? बी वी एल, ठीक है। अब कुछ बच्चे कह सकते हैं अगर सर सीधी वायर ना हो, कुछ कर्व्ड वायर हो, तब क्या होगा? मान लिया आपको वायर दे दी जाए ऐसी, ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड के अंदर चल रही है वायर ऐसे, तो क्या करेंगे सर अब हम? तो आपको करना कुछ नहीं है, आपको वायर के एंड्स को जोड़ देना है, वायर के एंड्स को जोड़ देना है, और वायर के एंड्स को जोड़कर जो आपको यहां पर ये तार मिल रही है, ये ये है आपका एल इफेक्टिव। क्या है बेटा ये? ये है एल इफेक्टिव, ठीक है बात आई बात समझ में? तो अब जो ईएमएफ कहलाएगा ना, जो ईएमएफ कहलाएगा बेटा वो होगा बी वी एल इफेक्टिव। अब एक और क्वेश्चन आप लोगों के मन में आ सकता है, सर आपने दोनों केस ऐसे लिए जहां पर वी एल के परपेंडिकुलर था, अगर वी एल के पैरेलल हो जाए या वी बी के पैरेलल हो जाए या बी एल पैरेलल हो जाए, अगर इनमें से कोई भी आपस में पैरेलल हुआ तो ईएमएफ आ जाएगा जीरो। आई बात समझ में? तीनों का आपस में परपेंडिकुलर होना जरूरी है। कोई कंपोनेंट हुआ तो आपको परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट लेना होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब अल्टीमेट फॉर्मूला अब जो आ चुका है वो आ चुका है E equals to B V perpendicular L effective, ठीक है। परपेंडिकुलर तीनों आप, आप चाहे तो तीनों परपेंडिकुलर, तीनों आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर होने चाहिए, तीनों आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर होने चाहिए। जब तीनों आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगे तभी ईएमएफ आएगा, वरना नहीं आएगा, वरना नहीं आएगा। अब दूसरा क्वेश्चन यहां पर यह उठता है कि जो बैटरी सर आपने बनाई है ना, ये इसमें आपने पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर ले लिया, नेगेटिव नीचे ले लिया, हमें कैसे मालूम पड़ेगा कि पॉजिटिव टर्मिनल ऊपर लेना है कि नेगेटिव टर्मिनल ऊपर लेना है? हमको कैसे मालूम पड़ेगा? हमको बताइए ना सर, हमको सिद्धि दीजिए, हमें बताइए आपको कैसे मालूम पड़ रहा है। तो भैया ऐसे मालूम पड़ेगा कि V cross B का डायरेक्शन आपको देखना पड़ेगा। तो हम यहां पे कहेंगे कि V cross B, V cross B points, V cross B points in the direction, in the direction of positive terminal of the battery. भैया V cross B points in the direction of positive terminal of the battery. Battery के पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ कौन पॉइंट करेगा? बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ कौन पॉइंट करेगा? V cross B point करेगा। तो V किधर है? V किधर है? V तो है राइट में, राइट में, राइट में, राइट में, राइट में, राइट में। B किधर है? B है अंदर, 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 अंदर। तो आप राइट से अंदर मुड़ेंगे, राइट हैंड के फिंगर को लेकर चलेंगे, राइट हैंड की फिंगर को लेकर चलेंगे। आप पहले राइट जाएंगे, गर अंदर जाना है, गर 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 गर, थंब पॉइंट कर रहा है अपवर्ड, राइट से अंदर, राइट से अंदर, राइट से अंदर, थंब पॉइंट कर रहा है अपवर्ड। पहले ऐसे गए, फिर ऐसे गए, फिर ऐसे गए, फिर ऐसे गए, थंब पॉइंट कर रहा है अपवर्ड। आई बात समझ में? तो क्रॉस प्रोडक्ट की डायरेक्शन देखना आप लोगों को आना चाहिए, बस ये आपको पता है, डायरेक्शन आप निकाल पाएंगे, कौन सा टर्मिनल पॉजिटिव कौन सा नेगेटिव, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। ठीक है बच्चा, बढ़े आगे, चले आगे, शानदार। तो बेटा ये फॉर्मूले आपको याद कर लेने हैं, ये आपको पता है। तो मोशनल ईएमएफ चुटकी का खेल, मोशनल ईएमएफ चुटकी का खेल।
आपके सामने हाजिर है एक बहुत ही भयानक दिखने वाला क्वेश्चन, मतलब पूरा पन्ना ही भर गया क्वेश्चन से, पर डरने वाली बात नहीं है। When RG sir is here, what's the fear? <laughs> डरना नहीं है। What's the fear when RG sir is here, right? So question कह रहा है the figure shows a square loop, एक स्क्वायर लूप दिखाया गया आपको जिसकी साइड लेंथ है पांच सेंटीमीटर, डायग्राम में लिखी गई है बहुत बढ़िया शानदार तरीके से, which is connected to a network of resistances। एक बहुत सारी रेजिस्टेंस यहां पे यहां पर दिखा दी गई है, ठीक है। The whole setup is moving towards right with constant speed of 1 centimeter per second, ये भी दिखाया गया है, बहुत शानदार। At some instant a part of L is in a uniform magnetic field of 1 Tesla। किसी समय में एक पार्ट है L का, that is a uniform magnetic field of 1 Tesla। तो यहां पे जो मैग्नेटिक फील्ड है बेटा वो 1 टेस्ला के बराबर है, ये भी लिख लेते हैं यहाँ पे 1 टेस्ला की मैग्नेटिक फील्ड है, और ये वाला हिस्सा मैग्नेटिक फील्ड में है और राइट में ये जा रहा, राइट में ये जा रहा, ठीक है भाई। Perpendicular to the plane of the loop. Okay, if the resistance of L is 1.7 ohm, इसका भी एक रेजिस्टेंस है 1.7 ओम, ये भी लिख लेते हैं भैया 1.7 ओम, इसका भी रेजिस्टेंस है, बहुत बढ़िया, ठीक है। तब क्या रहा है, the current in the loop at the instant will be close to, इस लूप के अंदर कितना करंट होगा। तो पहली बात तो हमें इसका इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकालना पड़ेगा, दूसरी बात हमें यहां पर ईएमएफ निकालना पड़ेगा। भाई कोई और बैटरी तो यहां पर है नहीं, तो जो ये, ये चल रही है ना रॉड, यही एक बैटरी का काम करने वाली है, ठीक है ना। तो देखो जो ये बैटरी है, अब इसमें देखो डायरेक्शन तो हमसे पूछी नहीं गई, बट अगर डायरेक्शन निकाले तो ये बी बाहर है, we right में है, तो राइट से बाहर की तरफ जाएंगे, थंब पॉइंट कर रहा है नीचे की तरफ, तो हम इसको एक बैटरी मान सकते हैं जिसका पॉजिटिव टर्मिनल नीचे होगा। हालांकि इस क्वेश्चन में कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप टर्मिनल ऊपर मान रहे हो कि नीचे मान रहे हो, रीजन भी किसी ने डायरेक्शन नहीं पूछी है, बट you should know कोई क्वेश्चन डायरेक्शन भी पूछ सकता है, ठीक है ना, कि कैसे वो डायरेक्शन रहेगा। ऑप्शन देखिए ए बी सी डी करके नाम लिख के यहाँ पर पूछ सकता है वो आपसे। खैर एनीवेज, और इसका वैल्यू कितना होगा बेटा, B L V, B L V, क्योंकि देखो बी एल और वी तीनों आपस में परपेंडिकुलर हो जाएंगे। अब ये वाली वायर में कोई ईएमएफ नहीं होगा because we तो इसके पैरेलल हो गया, वी भी इधर है, एल भी इधर है, रॉड भी ऐसे है, वी भी इधर है, ये तो पैरेलल हो गया, यहाँ पर ईएमएफ नहीं होगा, इसमें भी ईएमएफ नहीं होगा, बट इस वाले रॉड में ईएमएफ होगा। यहाँ पे एल ऐसा है, वी ऐसा है और बी बाहर है, तीनों आपस में क्या है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, इसलिए बी एल वी हमारा कुछ ऐसा बनने वाला। आई बात समझ में? बहुत शानदार। अब ये तो मिल गया हमको ईएमएफ। अब बात आ रही है ये रेजिस्टेंस कितनी आएगी, तो ध्यान से देखो बेटा, क्या ये एक व्हीटस्टोन ब्रिज जैसा दिख रहा है?
व्हीटस्टोन ब्रिज बनने के लिए डायगोनली अपोजिट का मल्टीपल सेम होना चाहिए। तो दो इंटू एक दो, दो इंटू एक दो, तो दो और दो हो गए बैलेंस, मतलब ये तीन ओम का रजिस्टर किसी काम का नहीं है। और ये दो और दो ओम आपस में सीरीज में है और ये वन और वन ओम भी आपस में सीरीज में है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, ये है एक balanced Wheatstone bridge. Three ohm resistor हट गया है और दो और दो सीरीज में है, वन और वन सीरीज में है और आपस में ये पैरेलल में है। तो दो और दो चार हो गया, एक और एक दो हो गया, दो और दो चार हो गया, एक और एक दो हो गया, तो चार और दो पैरेलल में लगे हैं, चार और दो पैरेलल में लगे हैं, तो इनका पैरेलल कॉम्बिनेशन हमको दे देगा, कितना दे देगा, दो इंटू चार डिवाइड बाय दो प्लस चार, दो इंटू चार आठ होता है, दो प्लस चार छह होता है, तो ये चार बटा तीन ओम हमको मिल गया। तो ये पूरा चार बटा तीन है। चार बटा तीन का मतलब होता है लगभग वन पॉइंट थ्री, लगभग वन पॉइंट थ्री ओम। मैं वन पॉइंट थ्री ओम इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि यहां पे मुझे वन पॉइंट सेवन दिया है। इतनी छोटी छोटी डिटेल्स को अगर आप अपने दिमाग में बिठा लोगे ना तो आपके लिए अच्छा है, आपको समझ अच्छा वन पॉइंट सेवन था तो वन पॉइंट थ्री जोड़ेंगे तो इंटीजर आ जाएगा, ठीक है। तो वन पॉइंट थ्री रख दिया मैंने इसको, ठीक है। अब यहां पर जो रेजिस्टेंस है वो वन पॉइंट सेवन है, जो इसके साथ सीरीज में हो जाएगी, क्योंकि पूरा एक ही क्या बन जाएगा, लूप बन जाएगा ये, ठीक है, सीरीज में आ गए दोनों। तो हमारे पास जो नेट हो जाएगा ये आर, उसकी वैल्यू हो जाएगी हमारे पास one point seven plus one point three, that means कितना हो गया ये थ्री ओम हो गया, थ्री ओम हो गया। अब हमें बी एल वी की वैल्यू निकालनी है, अब हमें बी एल वी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना। तो हम कह रहे हैं कि यहां पर जो ईएमएफ है वो है बी एल वी, ठीक है भाई। तो अब बताओ बी कितना है, बी था वन टेस्ला, बी था वन सेंटीमीटर पर सेकेंड और एल था फाइव सेंटीमीटर। सो बी था वन, एल था फाइव सेंटीमीटर और बी था कितना, one centimetre per second, yes और नो? यस। तो मैंने इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए सौ से डिवाइड कर दिया, इसको मीटर में कन्वर्ट करने के लिए सौ से डिवाइड कर दिया, ठीक है। आगे बात समझ में। तो ये हमारे पास बी एल वी आ गया, तो its value is five into ten to the power minus four volt, ये ई है। तो करंट हो जाएगा हमारे पास ई बाय are, मतलब ये हो गया five by three into ten to the power minus four volt, minus four amperes. Option देखते हैं, तो ऑप्शन तो यहां पर हमें जो दिख रहे हैं वो दिख रहा है माइक्रो के अंदर। तो माइक्रो के अंदर हमें ऑप्शन लाने के लिए टेन की पावर माइनस सिक्स चाहिए, तो मुझे सौ से मल्टीप्लाई और सौ से डिवाइड करना पड़ेगा, तो मुझे मिलेगा 500 divide by three micro ampere. Micro मतलब टेन की पावर माइनस सिक्स होता है, तो सौ से मल्टीप्लाई सौ से डिवाइड कर दिया, डिवाइड जो किया वो माइक्रो कन्वर्ट कर देगा, पांच सौ बटा तीन आ गया। अब पांच सौ बटा तीन करते हैं तो बेटा मुझे दिखता है कि वन दो one sixty seven point one sixty six point seven, one sixty six point six ये आ रहा।
माइक्रो एम्पियर, 166.6 आ रहा, जो कि लगभग 166 मतलब 170 के आसपास है। इसने बोला कि will be close to, close to, तो इनमें से सबसे क्लोज तो भैया 170 के आसपास ही है ये, तो हम बोलेंगे 170 आ गया हमारा, ठीक है। It is nearly equals to 170 micro ampere, 170 micro ampere दे देंगे हम अपना आंसर। इस टाइप से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है बच्चों। मोशनल ईएमएफ लगाया आपने, अपना आंसर निकाल दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगले क्वेश्चन पर हम आ जाते हैं, बढ़ जाते हैं। अब अगला क्वेश्चन आपके सामने बेटा कुछ ऐसा है, ये होमवर्क रहेगा आपका, ये क्वेश्चन आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है ना। और इसमें आपको जो लूप दे रखा है ना बेटा, वो कर्व्ड दे रखा है। लूप क्या है, कर्व्ड है, तो आपको एंड पॉइंट्स को जोड़ के एल इफेक्टिव लिखना पड़ेगा, एंड पॉइंट को जोड़ के एल इफेक्टिव लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन आप ट्राई करेंगे, आ, अपने ऑप्शंस को बेटा आप लोग मार्क करेंगे, sir this is these are my my answers, ठीक है ना, और डिस्कस करेंगे आपस में। तो बेटा ये आपका होमवर्क है। अगले वरदान की तरफ चलते हैं, अगले वरदान की तरफ चलते हैं। अगला वरदान है बेटा रोटेशनल ईएमएफ। ये मोशनल ईएमएफ का ही भाई है, ये मोशनल ईएमएफ का ही भाई है। भाई मतलब इसमें भी मोशन हो रहा है, लेकिन ट्रांसलेशन ना होते हुए इसमें रोटेशन हो रहा है, ट्रांसलेशन ना होते हुए इसमें रोटेशन हो रहा है। इसमें आपको क्या फॉर्मूला याद करना है कि अगर आपके पास कोई भी कंडक्टिंग रॉड है, ठीक है ना, और मान लेते हैं वो घूम रही है ओमेगा से और मैग्नेटिक फील्ड हमारे पास बी है, तो जिस पॉइंट के अबाउट वो घूम रही है, अगर उस पॉइंट को हमने ओ बोल दिया, ये ए कह दिया, तो इस ओ और ए के बीच में एक ईएमएफ डेवलप हो जाता है, and that EMF is given as half B omega L square. इसका लेंथ हमने एल ले लिया, so EMF is given by half B omega L square. कितना ईएमएफ आएगा बेटा, half B omega L square आ जाएगा। This is the EMF given by this rotational motion of this rod. इस रॉड के रोटेशनल मोशन की वजह से half B omega L square is the EMF. I think आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी कि ईएमएफ की वैल्यू कितनी है। It is half B omega L square. Half B omega L square is the value of the EMF. Correct बच्चों, आई बात समझ में? क्लियर है? आपको ये याद करना है। अगर रॉड आपके पास आ, मतलब किसी भी शेप की भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, आप अगेन रॉड के एंड्स को जोड़ के एल इफेक्टिव निकाल देंगे, रॉड के एंड्स को जोड़ के एल इफेक्टिव निकाल देंगे, ठीक है ना, और फिर half B omega L effective का स्क्वायर। लेकिन जब भी आप ये फॉर्मूला लगाएंगे ना, आपको ध्यान ही रखना है एक एंड होना चाहिए हिंज, एक एंड होना चाहिए हिंज। अब अगर आपको ये चाहिए, अब अगर आपको चाहिए कौन सा टर्मिनल हायर पे है, कौन सा टर्मिनल लोअर वोल्टेज पर है, तो आप इसके ऊपर कोई भी एक सेक्शन बनाएंगे और कहेंगे भैया उसका वेलोसिटी किधर है, अगर ओमेगा ऐसे घूम रहा है तो वेलोसिटी इसका ऊपर है, आपको रॉड के ऊपर कोई भी एक सेक्शन ले लेना है और आपको रॉड ऐसे घूम रही है तो ये वाला सेक्शन ऊपर जा रहा होगा, तो अब आपको V मिल गया ऊपर, B मिल गया अंदर, ऊपर से अंदर, ऊपर जाना है फिर अंदर जाना है, ऊपर जाना है फिर अंदर जाना है, ऊपर जाना है फिर, तो लेफ्ट में आ रहा, मतलब O हायर वोल्टेज पर है और A लोअर वोल्टेज पर है, मतलब VO माइनस VA की वैल्यू आप half B omega L square लिख रहे हो। ध्यान रखना बेटा, यहां पर दोनों चीजें होती हैं, यहां पर ईएमएफ भी होता है और यहां पर पोटेंशियल डिफरेंस भी होता है, दोनों एक साथ यहां पे प्रकट होते हैं और दोनों की वैल्यू इक्वल होती है। ईएमएफ में आपको यह बताना नहीं कौन हायर कौन लोअर, पोटेंशियल डिफरेंस के लिए बताना है कौन हायर कौन लोअर। तो potential difference VO minus VA is half B omega L square होगा। आई होप आपके बात समझ में आ गई होगी। ये फॉर्मूला करना है याद, करते हैं इसके ऊपर क्वेश्चन। अच्छा भाई, अब क्वेश्चन है आपके साथ सामने 2013 में आने वाला क्वेश्चन है ये, 2013 में आने वाला क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन है a metallic rod of length L, एक मेटालिक रॉड है जिसकी लेंथ क्या है बेटा, एल है। ये रही रॉड, ये रही रॉड, ये है रॉड, इसकी लेंथ एल है। और स्ट्रिंग जिसकी लेंथ 12 M made to rotate with the angular speed omega, दोनों ओमेगा से घूम रहे हैं, horizontal level with one end of the string fixed, इसका ये एंड फिक्स्ड है। If there is a vertical magnetic field B, vertical magnetic field B है in the region, the EMF induced across the ends of the rod is, rod के अक्रॉस कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा, रॉड के अक्रॉस कितना ईएमएफ इंड्यूस होगा, ये हम जानना चाह रहे हैं। तो हमने कहा कि जो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड है वो वर्टिकली ऐसे ऊपर है, रॉड के अक्रॉस कितना ईएमएफ इंड्यूस यहां पर होने वाला है। ठीक, तो अगर मैं पूरी रॉड मान लूं, अगर मैं पूरी की पूरी रॉड मान लूं, ठीक है, तो पूरी रॉड के अक्रॉस जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो होगा half B omega three L का स्क्वायर, पूरी रॉड के ऊपर, धागा प्लस रॉड मिला के पूरे के ऊपर कितना होगा, half B omega L square. अब जो धागे पर होगा वो मुझे क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, जो धागे पर होगा वो सब्ट्रैक्ट करना है, minus half B omega two L का स्क्वायर। देखो यहां पर मुझे सब्ट्रैक्ट क्यों करना पड़ रहा है, why can't I just write half B omega L square. मुझे एल गिवन है, बी गिवन है, ओमेगा गिवन है, why can't I just write half B omega L square? Because half B omega L square तब लगता है जब एक एंड फिक्स्ड होता है। इस रॉड का कोई एंड फिक्स नहीं है, यहां पर एंड फिक्स है। तो मैंने एक बार इतनी बड़ी रॉड मानी, फिर एक बार इतनी बड़ी रॉड मानी, दोनों को माइनस किया तो इस रॉड का निकलेगा। आई बात समझ में? ये आपको ध्यान रखना है। तो half B omega three L का square minus half B omega two L का स्क्वायर। सो नाइन माइनस फोर आ गया फाइव, थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का square four, nine minus four आ गया five, it is five by two B omega L square is the correct answer, D is the correct answer. समझ गए बेटा बात आप लोग? इस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे, चार नंबर जेब के अंदर आएंगे। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, चुटकियों में बनने वाला क्वेश्चन है। क्लियर? चलो चलते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे।
अगला कॉन्सेप्ट, अगला Vardaan हमारे पास आ चुका, Vardaan नंबर पांच। Vardaan नंबर पांच बेटा आप लोगों के सामने आ चुका। ये है बेटा Solenoid. Solenoid क्या होता है, ठीक है, जब हम एक इस तरह की कॉइल लेते हैं तो ये Solenoid कहलाता है, दिस इज अ Solenoid. ठीक, इस Solenoid का बेटा एक रेडियस होता है, इस Solenoid की एक लेंथ होती है, और यहां पर हम डिफाइन करते हैं एक term small n। What is small n? Small n is defined as the number of turns per unit volume. N is the number of turns per unit volume. N is the number of turns per unit volume. ये है आपके पास N। तो Solenoid हमारे पास है, R हमारे पास है, L हमारे पास है, number of turns per unit length हमारे पास। आगे बात समझ में आप लोगों को क्लियर? तो यहां पर डिफाइन की जाती है इस Solenoid की inductance, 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 self inductance, coefficient of self inductance बोल सकते हो उसको, L से लिखते हैं इसको। इसकी वैल्यू होती है mu naught N square into the volume V. Mu naught N square volume. Now to write the volume you can say it is nothing but area into the length, area into the length. Area कौन सा? ये वाला एरिया। अब लेंथ कौन सी? ये वाली लेंथ। पूरी तार की लेंथ नहीं है, ये ध्यान रखना। It is not the length of the complete wire, पूरे वायर की लेंथ नहीं है। वायर तो कॉइल कॉइल होकर जा रही है ना, तो पूरे वायर की लेंथ नहीं है ये। ये लेंथ किसकी है? ये इस इसकी लेंथ है, ठीक है। और यहां पर एरिया आप चाहो तो ले सकते हो mu naught N square pi r square into, that is how you can write the inductance, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं आप लोगों को, ठीक है। तो करते हैं बेटा क्वेश्चन, करते हैं क्वेश्चन। आपके सामने क्वेश्चन आ रहा है, 2019 में आया हुआ क्वेश्चन है, बढ़िया शानदार क्वेश्चन आपके सामने। देखते क्वेश्चन क्या कह रहा। क्वेश्चन कह रहा है कि एक कॉपर वायर है is wound on a wooden frame, एक वुडन फ्रेम के ऊपर कॉपर की तार को हमने बांध रखा। Whose shape is that of a equilateral triangle. Equilateral triangle की शेप है उसकी। किसकी शेप है? वुडन फ्रेम की। वुडन फ्रेम जो है वो इक्विलेटरल ट्रायंगल की शेप है, मतलब क्रॉस सेक्शनल एरिया आप कह सकते हो ऐसा है इसका, ऐसा कुछ है ये। और इसके ऊपर लपेट रखा है हमने, इसके ऊपर तार को हम लपेट रहे हैं, ठीक है ना। If the linear dimension of each side of the frame is increased by a factor of 3, ठीक है ना, हर एक साइड को तीन गुना कर दिया गया, तो साइड लेंथ अगर पहले ए थी तो अब साइड लेंथ कितनी हो गई है? थ्री ए हो गई है। Keeping the number of turns of the coil per unit length of the frame same, मतलब स्मॉल एन को आपने चेंज नहीं करा, ये सेम है।
Self inductance of the coil कितना हो जाएगा? तो देखो, जब हमने यहां पर तार लपेटी हुई है, जब हमने यहां पर तार लपेटी हुई है ऐसे, ठीक, तो यहां पर एक लेंथ आ रही है इस तार की और एक एरिया आ रहा है यहां पर। आई बात समझ में? मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर आप इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया बढ़ाते हो तो क्या लेंथ कम हो जाएगी या लेंथ उतनी ही रहेगी? तार की लेंथ नहीं कह रहा हूं, इस कॉइल की लेंथ कह रहा हूं, तार की लेंथ नहीं कह रहा हूं, कॉइल की लेंथ कह रहा हूं। क्या ये लेंथ उतनी ही रहेगी या ये लेंथ कम हो जाएगी? तो जैसे जैसे आप क्रॉस सेक्शनल एरिया बड़ा करोगे वैसे वैसे ये लेंथ बड़ा क्या होगी, सुकड़ती चली जाएगी। नंबर ऑफ टर्न्स कम होते चले जाएंगे, नंबर ऑफ टर्न्स कम होते चले जाएंगे। ध्यान देना इस बात पे, नंबर ऑफ टर्न्स कम होते चले जाएंगे, लेंथ कम होती चली जाएगी, number of turns per unit length same रहे, यूनिट लेंथ में, मतलब उनके गैप्स, जो जो ये गैप है, ये गैप चेंज नहीं हो रहा है एक तरीके से, गैप उतना ही रखा है हमने, खुला डुल्ला नहीं कर रहे हैं उसको, गैप उतना ही रखा है हमने, ये कहने का मतलब है क्वेश्चन के अंदर। तो भैया हमने कहा कि देखो जो कोएफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्टेंस होता है उसका फॉर्मूला होता है mu naught N square area into the length, area into the length, ठीक है। हम अगर इस साइड लेंथ को इंक्रीज करेंगे तो एरिया भी इंक्रीज होगा, हाँ कि ना, लेकिन लेंथ कम होगी, है ना भाई। अच्छा, लेंथ किस फैक्टर से कम होगी और एरिया किस फैक्टर से इंक्रीज करेगा, हमको ये देखना है। तो हमने कहा जो एरिया है ना भैया वो तो ए स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा, एरिया जो है वो प्रोपोर्शनल टू ए स्क्वायर होगा, प्रोपोर्शनल टू ए स्क्वायर होगा। समझो बात को, जो इसका एरिया है वो ए स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होगा। इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया भी पता है आपको, root three by four A square होता है, root three by four A square is the area of the equilateral triangle, हाँ कि ना, है ना भाई। तो हम कह रहे हैं कि इसका जो एरिया है वो ए स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, वो ए स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है। अब क्योंकि ये ए स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है इसलिए ए को तीन गुना करने पर, इसको तीन गुना करने पर ये नौ गुना हो जाएगा, ये नौ गुना हो जाएगा। तो एरिया तो हो रहा आपका नौ गुना, but what about the length, ये लेंथ कितनी हो जाएगी? तो हमने कहा कि कांस्टेंट रहेगा तार की लेंथ, हमने कहा कांस्टेंट रहेगी तार की लेंथ। तो what is the length of the तार, वायर की लेंथ कितनी है? तो वायर की लेंथ है, वायर की लेंथ है length of the wire used in one turn multiply by number of turns, multiply by number of turns. आ रही हो समझ में? Number of turns multiply by क्या, number of turns multiply by क्या, एक टर्न में यूज होने वाली लेंथ, एक टर्न में यूज होने वाली लेंथ। आ रही बात समझ में? अच्छा जी, तो हमने कहा कि एक टर्न में जो लेंथ यूज हो रही है वो है थ्री ए, भाई देखो ना, एक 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 ये यूज हो रही है थ्री ए, एक टर्न में जो लेंथ यूज हो रही है वो है थ्री ए, और ऐसे ऐसे कितने टर्न है हमारे पास? हमने कहा हमारे पास है कैपिटल एन टर्न्स। कितने टर्न्स है हमारे पास? कैपिटल एन टर्न्स हमारे पास। क्लियर हुई बात आपको? हमारे पास ऐसे कितने टर्न्स है? कैपिटल एन टर्न्स है। स्मॉल एन टर्न्स क्या है? It is turns per unit length है, वो कांस्टेंट है, लेकिन number of turns capital N है। स्मॉल एन और कैपिटल एन के बीच में एक रिलेशन होगा, small N will be capital N divide by the length. ये वाली लेंथ, वायर की लेंथ क्या है? ये पूरी लेंथ वायर की, हम इसकी बात नहीं कर रहे, हम कॉइल की बात कर रहे हैं, इसकी लेंथ एल है। तो नंबर ऑफ टर्न्स हमने एन माने, डिवाइड बाय एल किया, number of turns per length निकल गए, स्मॉल एन निकल गया। तो कैपिटल एन को लिखा जाता है स्मॉल एन इंटू एल, ठीक है। तो हम कह रहे हैं length of the wire is three times A multiply by small N into L, small N into L, ये आ स्मॉल एन इंटू एल आ गया, ठीक है। अब देखो एन कांस्टेंट है, थ्री कांस्टेंट है और लेंथ ऑफ द वायर भी कांस्टेंट है, ये सब तो कांस्टेंट है, मतलब ए इंटू एल कांस्टेंट हो गया, ए इंटू एल कांस्टेंट हो गया। इसका मतलब कि अगर ए तीन गुना होगा तो एल को वन थर्ड होना पड़ेगा। अगर आप ए को तीन गुना करोगे तो एल को वन थर्ड करना पड़ेगा, तब जाके वो ए इंटू एल रहेगा, आगे ना। अच्छा जी, इसका मतलब एल जो है वो वन थर्ड हो रहा और ए जो है वो तीन गुना हो रहा, ए जो है वो तीन गुना हो रहा। आई बात समझ में? यहां लिखते तो हमने वापस लिखता, हमने कहा L is equal to mu naught N square A into L, और हम कह रहे हैं ए जो है वो नौ गुना हो रहा है और एल जो है, एल जो है ये एल बाय थ्री हो रहा है। ए जो है वो नौ गुना हो रहा है, एल जो है एल बाय थ्री हो रहा है। ए जो है वो नौ गुना हो रहा है क्योंकि ए जो है एरिया पे डिपेंड करता है, एरिया साइड पे डिपेंड, साइड के स्क्वायर पे डिपेंड करता है। साइड दो तीन गुना हो रही है, तीन का स्क्वायर नौ गुना एरिया हो रहा। लेंथ वन थर्ड, क्योंकि ए इंटू एल कांस्टेंट है, ए इंटू एल कांस्टेंट, अगर आपको बात नहीं समझ में आ रही, ए इंटू एल कांस्टेंट है, दैट मींस एल जो है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ए हो गया। ए तीन गुना है तो एल लेंथ वन थर्ड हो जाएगी, लेंथ वन थर्ड हो जाएगी, ठीक है। अब आपको समझ में, लेंथ वन थर्ड हो गया, एरिया नौ गुना हो गया। पुट करते हैं यहां पर, L is proportional to A into L है, तो L is proportional to nine into one by three, ठीक है ना, nine into one by three. तो एल की वैल्यू आ रही है थ्री टाइम्स, एल डैश आ रहा है आपका थ्री टाइम्स एल, तो ये तीन गुना हो रहा है, तीन गुना हो रहा है, ए नौ गुना, एल वन बाय थ्री, तीन गुना हुआ, ठीक है, तीन गुना हुआ, ठीक है। Increases by a factor of three, so A would be the answer. Increase by a factor of three, A is the answer. That is how we can calculate the answer of 2019 11 January second shift का क्वेश्चन था ये, ठीक है। और इस तरीके से अपना आंसर को निकाल सकते हैं, ठीक है बच्चों। चार नंबर जेब के अंदर आ गए हैं। टेक्निकल क्वेश्चन है, कैलकुलेशन टफ नहीं है, सोचना पड़ेगा क्वेश्चन क्या कह रहा, मीनिंग क्या हो रहा, क्या मीनिंग है इसका। तो टेक्निकल क्वेश्चन है, इसलिए आपके सामने यहां पर इसको मैं लेकर आया हूं। ये क्वेश्चन मिलता जुलता क्वेश्चन है अब आपके सामने, ठीक है।
उसी फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड है। आपका होमवर्क है बेटा, ये घर से कर कर आना है आपको, कमेंट में अपने आंसर को लिख देना है, सर मेरा आंसर ये आ रहा। ठीक है, ये भी बेटा 2019 का क्वेश्चन है आपके सामने, सिमिलर क्वेश्चन है, तो बेटा घर से आपको कर कर लेकर आना है। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए बेटा इतना ही, इस Vardaan Series में इतना ही बेटा। तो बेटा पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, be a good human being. मिलेंगे अगले Vardaan Series में अगले लेक्चर के साथ, अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बेटा see you, tata, bye bye, sayonara.